ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਤੇ ਅੱਜ ਅਸੀਂ Preet Kitchen ਵਿੱਚ ਬਣਾਵਾਂਗੇ ਸਾਡੇ पंजाब ਦਾ ट्रेडिशनल kanji vada, जो अक्सर हम शादी के, शादी से दो तीन दिन पहले बनाया जाता है। और इसे मैं बनाऊंगी बिल्कुल ट्रेडिशनल तरीके से और एक बैटर से हम बनाएंगे कुछ kanji vada और कुछ बनाएंगे दही वड़ा। तो चलिए फिर देर किस बात की। तो चलिए फ्रेंड्स, अपना kanji vada बनाना स्टार्ट करते हैं। kanji vada बनाने के लिए सबसे पहले हम बनाएंगे कांजी का पानी और उसके लिए करेंगे एक स्पेशल मसाला तैयार। और यहाँ पर सबसे पहले मैं लूँगी ये है राई, ये देखिए ये ब्राउन कलर की होती है इस तरह की बारीक वाली। और ये हमने लेने हैं दो चम्मच। और इसी के साथ लूँगी मैं पीली राई, ये हमने लेनी है डेढ़ चम्मच। और एक चम्मच लेंगे हम भुना हुआ जीरा और एक चम्मच लेंगे हम अजवाइन और एक चम्मच लेना हमने काली मिर्च और डेढ़ चम्मच लेना हमने लाल मिर्च और एक चम्मच लेंगे हम काला नमक और आधा चम्मच लेना हमने हल्दी। और इन सबको हम मिक्सी में डालकर पीस के एक स्पेशल सा मसाला तैयार करेंगे। जार में। और मसाला एकदम ये देखिए कितना फाइन पाउडर बन गया। और इसे आप स्टोर भी करके रख सकते हैं कांजी मसाला को। जब आपने कांजी बनाना हो तो इस मसाले को डालिए पानी में। और यहाँ पर मैंने एक जलता हुआ कोयला लिया और इसके ऊपर डालेंगे सरसों का तेल इस तरह, और थोड़ा सा डालेंगे हम इसके ऊपर हींग। और यहाँ पर मैंने दो लीटर का मिट्टी का बर्तन लिया और इसको हम जल्दी से इसके ऊपर इस तरह रख देंगे। और इसे हमने रखना कम से कम तीन से चार मिनट के लिए और पाँच मिनट तक हम इसे रखेंगे इस तरह। और इसे कम से कम ढके हुए मुझे पाँच मिनट हो गए हैं। और अब हम इसके अंदर डालेंगे उबला हुआ पानी, ये देखिए। और यहाँ पर मैंने दो लीटर पानी लिया है और इसको कम से कम दो मिनट के लिए ढक कर रखेंगे। और इसे ढके हुए मुझे कम से कम दो से तीन मिनट हो चुके हैं। और अब हम इसके अंदर अपने मसाले डालेंगे। ये देखिए जो हमने मसाला पहले बनाया था और ये सारा हम इसके अंदर मिक्स कर देंगे। और लास्ट में आधे चम्मच से ज़्यादा कम डालेंगे हम इसके अंदर हींग मिक्स करेंगे। और जो राई हमने पहले निकाल के रखी थी वो डालेंगे और इसे हम अच्छे से इस तरह मिक्स करेंगे। आप इसे मिट्टी के बर्तन में नहीं बनाना चाहते, चाहे आप स्टील में बना सकते हैं। और ये देखिए, और अभी हमारा कांजी तैयार नहीं हुआ और कांजी हमारा तैयार होगा कम से कम दो से तीन दिन बाद, क्योंकि ये हमारा अच्छे से पानी अच्छे से फॉर्मेट होगा। और इसे हम ढक कर रखेंगे, धूप में रख सकते हैं आप चाहे इसे, तो चाहे आप इसे किसी गर्म जगह पे रख। अब हम इस मिलेंगे दो से तीन दिन। चलिए फ्रेंड्स, अब अपने वड़े बनाना स्टार्ट करते हैं। वड़े बनाने के लिए और वड़े बनाने के लिए यहाँ पर मैंने ली है पीली मूंगी की दाल और एक कप लिए मैंने उड़द की दाल, जिसे मैंने ओवरनाइट सोक करके रख दिया था। और अब हम अपनी दालों को मिक्सी जार में पीसेंगे। अब इसे डालेंगे, लेकिन इसके अंदर पानी नहीं होना चाहिए। पीसते वक्त हमने एक बात का ध्यान रखना है, इसमें ज़्यादा पानी ना हो।
और दाल को मैंने अच्छे से पीस लिया इसको, दोनों दालों को। और ये देखिए, और अब हम इसके में डालेंगे एक चम्मच जीरा। जीरे को मैंने अच्छे से पहले भून लिया था। और इसी के साथ मैं डालूँगी एक चम्मच, दो मैंने हरी मिर्च लिए और पाँच से सात काली मिर्च लिए। और इसके अंदर डालेंगे हम हरा धनिया थोड़ा सा। और दाल को हमने अच्छे से फेंटना है कम से कम 10 से 15 मिनट तक, ताकि ये दाल बिल्कुल हल्की हो जाए और अच्छी सी फ्लफ़ी सी बन जाए। और बैटर को मैंने फेंटते हुए कम से कम 15 मिनट हो गए। इस तरह हमारा बैटर होना चाहिए, बैटर हमारा पतला नहीं होना चाहिए। अगर हमारा बैटर पतला होगा तो वो बहुत ज़्यादा ऑयल एब्जॉर्ब करेगा। तो इसे चेक करने के लिए एक तरीका आएगा, ऐसे आपने इस तरह हाथ गीले करने और थोड़ा सा हमने इस तरह बैटर लेना है और इस तरह हम इसको पानी में डालेंगे। ये देखिए, अब ये देखिए, आप देख सकते हैं हमारा जो वड़ा एकदम जब इस तरह ये तैरने लग जाए तो ये समझ जाइए कि हमारा बैटर अच्छे से पिस चुका और बैटर हमारा एकदम अच्छे से रेडी। और अब हमने वड़े को तलेंगे। और तेल हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है और सबसे पहले हम चेक करेंगे कि, कि तेल हमारा गर्म हुआ कि नहीं। इस तरह एक डालेंगे। और अब हम अपने बड़े बनाएंगे और बड़े मैं आपको दो शेप के बनाऊंगी और इस तरह। और बैटर में आपने नमक कम डालना है और इस तरह हम अपने बड़े डालेंगे। और इससे मैंने चार से पाँच बड़े डाल दिए और इसको हमने तलना है मीडियम आंच पे। और इसे इस तरह हिलाएंगे। और ये देखिए हमारे बड़े एकदम गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं, ये देखिए। और इसे मैंने दोनों साइड से फ्राई कर दिया। और अब हम इसको इस तरह बाहर निकालेंगे और हमने इसको गोल्डन ब्राउन करना है क्योंकि पानी में डालकर इसका कलर चेंज हो जाएगा। और ये देखिए सारे बड़े मैंने एकदम तल लिए हैं और इसे हम बाहर निकालेंगे। और अब मैं आपको एक बड़ों की शेप और बताती हूँ। आप इस तरह कोई भी कपड़ा ले लीजिए और इस तरह हमने उसे पकड़ना है। ये देखिए कपड़े को लेकिन आपने गीला कर लेना और इसके ऊपर हम अपना इस तरह बैटर रखेंगे और थोड़ा सा इसके ऊपर पानी लगाएंगे और इस तरह हम इसको उठाएंगे। ये देखिए, और ये देखिए इस शेप का हम इस तरह डालेंगे। और बड़े हमारे ये देखिए दोनों साइड से पके हैं और इसे भी मैं बाहर निकालूंगी। और ये देखिए वड़े हमारे रेडी हो गए हैं और इसे हम डालेंगे गर्म पानी में। यहाँ पर मैंने गर्म पानी लिया है, इसके अंदर डाली मैंने हींग, इसी के साथ मैं डालूंगी थोड़ा सा नमक और अपने इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। और इस गर्म पानी के अंदर हम अपने सारे वड़ों को डाल देंगे जो हमने, और इसको हमने भिगो कर रखना है कम से कम पंद्रह मिनट के लिए। और ये देखिए पंद्रह मिनट हो चुके हैं और वड़े हमारे सॉफ्ट भी हो चुके हैं। और इसका हम एक्स्ट्रा सारा पानी निकाल देंगे ताकि जो इसमें एक्स्ट्रा ऑयल है अब्जॉर्ब किया वो निकल जाए। और ये देखिए इस तरह हम सारे वड़ों को अच्छे से एक्स्ट्रा पानी निकाल देंगे सारे वड़ों में से।
और तीन दिन बीत चुके हैं और कांजी हमारा बनकर बिल्कुल रेडी हो गया। ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है और इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे। ये देखिए, और इसे मैंने शिफ्ट किया एक बाउल के अंदर और इसके अंदर डालेंगे हम अपने वड़े और इसे हम इसको ऊपर डालूँगी मैं थोड़ा सा हरा धनिया और इसे हम भिगो के रखेंगे कम से कम दो घंटे के लिए। और कुछ वड़ों का मैं आपको दही वड़ा बनाना बताती हूँ। सबसे पहले हमने लेने हैं वड़े और यहाँ सबसे पहले हम वड़े रखेंगे और इसके ऊपर डालेंगे दही। दही के अंदर मैंने पहले ही चीनी डालकर रख ली थी और थोड़ी सी डालूँगी मैं लाल चटनी और इसी के साथ मैं डालूँगी हरी चटनी। और डालेंगे हरा धनिया और डालेंगे दही भल्ला मसाला। और दही भल्ले भी हमारे बनकर रेडी हैं और कांजी वड़े को बने भी दो घंटे हो गए और अब हम इसको इस तरह सर्व करेंगे। और चाहे तो आप किसी में भी डाल सकते हैं। इस तरह हम दो वड़े डालेंगे और इसके साथ लेंगे थोड़ा सा पानी। चाहे तो आप मिट्टी का इस तरह मैं स्पेशल लेके आई थी, मिट्टी के इस में भी डाल सकती हैं। और बनकर रेडी हो गया हमारा कांजी वड़ा। और एक मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ कितना सॉफ्ट बना है हमारा कांजी वड़ा। और ये देखिए कितना सॉफ्ट बना है हमारा कांजी वड़ा। और एक मैं आपको दही भल्ला तोड़ कर दिखाती हूँ कितने सॉफ्ट बने हैं हमारे दही भल्ले। और ये देखिए एकदम रुई की तरह नरम नरम सॉफ्ट दही भल्ले बने। और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरी रेसिपी को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपको पंजाबी खाना बहुत पसंद है तो तो आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स जिनको पंजाबी खाना बहुत पसंद है उन्हें मेरी रेसिपी ज़रूर शेयर कीजिए। और मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। एंजॉय।